ओके वेलकम बैक स्वागत है आप सभी का। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई भी बहुत अच्छी चल रही होगी। इस वीडियो में हम एक और इंडेक्स के साथ आ गए हैं। 2021 के इंडेक्स पढ़ रहे हैं, आप सभी को पता है। मॉर्निंग में छः बजकर पंद्रह मिनट पर आपको डेली एक इंडेक्स मिल जाता है और ये हमारा पांचवा या मे बी छठा इंडेक्स होगा। इससे पहले चार या पाँच मैंने इंडेक्स अपलोड किए हैं। प्लेलिस्ट बनी हुई है 2021 के प्रमुख सूचकांक के नाम से, आप उसको देख सकते हैं। अब देखिए, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2021 के बारे में। बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनको बौद्धिक संपदा सूचकांक समझ में नहीं आता है कि इसमें किस आधार पर रैंकिंग की जाती है, क्या देखा जाता है। तो सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। पाँच से सात मिनट का वीडियो होगा। ये वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलें। इसके अलावा अगर मैं आपको बताऊँ तो चैनल पर पॉलिटी, जियोग्राफी, हिंदी, मैथ सब कुछ चलता है। आप इसके वीडियो देख सकते हैं, लाइव क्लासेस भी चलती हैं और आप प्लेलिस्ट में देखिए बहुत सारे वीडियो पड़े हुए हैं। अगर आपको पसंद आए, आपको कंटेंट अच्छा लगता है तो प्लीज़ चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें, सबसे पहले बात करें हम तो हम किस पर बात करने वाले हैं? हम लोग बात करने वाले हैं अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2021 पर बात करने वाले हैं। क्लियर है ना? तो अब देखिए मेरी बात को ध्यान से आप समझिएगा। अब इसको जारी कौन करता है ये हमको पता होना चाहिए। तो इसको जारी करता है यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स का एक आपका ग्लोबल इनोवेशन पॉलिसी सेंटर, वो इसको जारी करता है। तो कौन जारी करता है? ग्लोबल इनोवेशन पॉलिसी सेंटर इसको जारी करता है। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं, कुछ और समझने का प्रयास करते हैं, कुछ और हम लोग समझते हैं। अब देखिए एक हमारे पास मुख्य पॉइंट ये आता है कि कितने जो है देशों पर इसको जारी किया जाता है, कितने देशों को इस सूचकांक में शामिल किया जाता है। तो मैं आपको बता दूं, इस सूचकांक में टोटल 53 कंट्री, हर साल 53 कंट्री शामिल किए जाते हैं। 53 आपकी वैश्विक अर्थव्यवस्थाओं को शामिल किया जाता है। ठीक है, अब इसमें आगे बहुत सारी बातें लिखी हुई, जैसे मैंने लिखा हुआ है पेटेंट और कॉपीराइट नीतियों से लेकर बौद्धिक संपदा पर संपत्तियों के व्यवसायीकरण और अंतर्राष्ट्रीय संधियों के अनुसमर्थन पर बौद्धिक बौद्धिक संपदा सूचकांक तैयार किया जाता है। देखिए ये अभी आपको समझ में नहीं आएगा, लास्ट में मैं आपको समझा दूंगा, बहुत अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा। अभी आप इसको छोड़िए, केवल 53 वैश्विक जो अर्थव्यवस्थाएं हैं उनको शामिल कर जो है सूचकांक जारी किया जाता है। क्लियर है? अब देखिए रैंकिंग देख लेते हैं। रैंकिंग की अगर हम बात करें तो सबसे पहले मैं टॉप फोर आपको बता दे रहा हूं। नंबर एक पर आपका अमेरिका है, नंबर दो पर यूनाइटेड किंगडम, नंबर तीन पर जर्मनी और नंबर चार पर आपका फ्रांस है। भारत की अगर बात करें तो तिरपन देशों में भारत की जो रैंक है वो आपकी फोर्टी है, चालीस है।
अब अगर हम थोड़ा सा थोड़ा सा बैक अगर चले जाएं, 2020 में जो भारत की रैंक थी वो भी कितनी थी, वो भी आपकी 40 ही थी। अगर 2019 की रैंक की बात करें तो भारत की रैंक कितनी थी, 36 थी, ठीक है। तो 2020 में 40, 2020 में 40 है, 2021 में भी 40 है, 2019 में 36 थी, ये आपको याद रखना है। अब अगर हम बात करें इसके अलावा पाकिस्तान की, तो 52 जो रैंक है वो पाकिस्तान की है और 53 यानी लास्ट रैंक जो है वो वेनेजुएला की है। तो ये रैंकिंग हो जाएगी। यूनाइटेड नेशन जो है आपका नंबर एक पर है, दो यूनाइटेड किंगडम दो नंबर दो पर है, जर्मनी तीन पर, चार पर फ्रांस, चालीस पर भारत, बावन पर पाकिस्तान और तिरपन पर आपका वेनेजुएला। अब देखिए समझिए क्या है ये आपका बौद्धिक संपदा क्या होती है, इसको थोड़ा सा आप समझ लीजिए तो आसानी से आपको समझ में आ जाएगा, बहुत सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। देखिए जब मैंने लिखा हुआ है बौद्धिक संपदा किसी भी व्यक्ति या संस्था द्वारा सृजित कोई संगीत, साहित्य, कृति, कला, खोज, प्रतीक, नाम, चिन्ह, डिजाइन, कॉपीराइट, ट्रेडमार्क, पेटेंट आदि को कहते हैं। यानी अगर कोई भी चीज़ आप सृजित करते हैं, कोई धुन बनाते हैं, वो भी क्या है आपकी बौद्धिक संपदा है। कोई कुछ आप लाइंस लिखते हैं, कुछ कविताएं लिखते हैं, कोई चित्र बनाते हैं, कोई डिज़ाइन बनाते हैं, कोई ट्रेडमार्क, कोई कॉपीराइट, कुछ भी, ये तमाम सारी चीज़ें सब आपकी बौद्धिक संपदा में आती हैं। सब किस में आती हैं? बौद्धिक संपदा में आती हैं। जैसे कोई धन, जैसे रुपया आपकी प्रॉपर्टी होता है, वैसे ही ये सभी चीज़ें आपकी क्या होती हैं, प्रॉपर्टी ही होती हैं। और इन्हीं के लिए क्या जारी किया जाता है, बौद्धिक संपदा सूचकांक जारी किया जाता है। ये आपको याद रखना है, ठीक है। ये आपको क्या रखना है, याद रखना है, ठीक। सिंपल सा है, कुछ कठिन नहीं है, बस आपको याद रखना है इंडिया की रैंक कितनी है, 2021 में 40 है, 2020 में भी 40, 2019 में 36 थी। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलें। Thank you, thank you very much.